बहुत कुछ सेहन किया, बहुत कुछ सुना, बहुत कुछ देखा, इसी जिन्दगी के सफर ने अब तक हर रग दिखाया है। मेरा भी मन करता था, स्कूल जाओ, पढ़ लिखकर पढ़िया नौकरी लगूँ, पर चोटी सी थी, जब पापा बिमार हुए, और भगवान को प्यारे हो गए, नाचने वाली, ढूंगे मटकाने वाली, पतानी क्या क्या कहते थे लोग, पर अगर मेरे नाचने से मेरा परिवार चलता है, मेरी मा, मेरी बहन, मेरे भाई की सिंदिगे चलती हैं, तो मुझे कोई गम नहीं है। अकेली मैं ही नहीं नाचती इस दुनिया में, एतिहास उठा के देख लो, और अगर भगवान ने मेरी किस्मत में यही, यानि आप सबका प्यार लिखा है, तो जलने वाले जलते रहें। मुझे आज भी याद है वो तारीक, साल 2008, 21 दिसंबर, जब अचानक अटेक से पापा की डेथ हो गई थी, और घर में कवाने वाला कोई नहीं था, तो 2009 में जब मैं 14 साल की थी, एक अलग दुनिया में आई, बहुत कुछ देखा इस 13 साल के सफर में, आप सबका तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहूंगे, यह 13 साल का सफर मेरे लिए बहुत याद कर रहा। बहुत से लोगों ने गलत कहा, नाचने वाली, ढूंगे मटकाने वाली, पतानी क्या क्या। पर अगर मेरे नाचने से मेरा परिवार चलता है, मेरी मा, मेरी बहन, मेरे भाई की जिन्दगी चलती है, आप सबके चहरे पे मुसकान आती है, तो मुझे कोई गब नहीं है। छोटी सी थी मैं, 14 साल की, जब आप सबके बीच आई, इस कलाकारी कौम ने मुझे अपनाया, तब मेरा भी मन करता था, जब बच्चों को स्कूल जाते देखती, मेरे ही शो में मेरे सामने बैठे देखती, मन करता था, बढ़िया पढ़ू, लिखू, बढ़िया नौकरी कर पर उसके आगे, यानि कि उसके आगे, किसकी चलती है, ओटो में बस में रात के दो-दो बजे हम शो करके आते थे, लोग कमेंट करते थे, गंदे-गंदे बुरा लगता था, पर किसकी जबान पकड़ सकते हैं, किसको क्या कहीं, आज भी जब उस वक्त को याद करती हूँ, मैं डर जाती हूँ मैंने आज तक किसी का बुरा नहीं किया भगवान गवा है इस बात का और शायद इसी लिए मुझे आप सब का इतना प्यान मिलता है मुझे याद है मेरा पहला गाना आप सबने हर जगा सुना ढाई लीटर दूद गैला बारा टिकड़ खावे से उसके बाद तो एक के बाद एक कभी आपने मुझे पीछे मुड़ कर नहीं देखने दिया बहुत सी बाते हैं इस दिल में जो बहुत सालों से दबाई बैठी हूँ चाती हूँ कई बार की बताओं पर हिम्मत नहीं होती आज आपके सामने हिम्मत करके आई हूँ एक वीडियो के माध्यम से और पूरा एक सफर बहुत जल्दी बताओंगी हाँ एक बात कहना चाहूँगी कोई भी हो लाइफ में कभी हार मत मानियेगा उसका जीता जाकता उधारन आपके सामने मैं हूँ भगवान ने मेरा बहुत साथ दिया है मैं मानती हूँ भगवान मेरा साथ ना देता तो शायद आज मैं भी वही होती जहां मेरे पापा है हाँ जाना एक दिन सब को है पर आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया जो आज तक मेरे साथ रहे और आगे भी रहोगे उन सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया जो मेरे साथ कभी नहीं रहे और ना कभी रहेंगे आखिर मैं बस इतना ही कहूंगी कि एक से दस, दस से हजार, हजार से लाख हो जाओंगी और यूँ ही हस्ते हस्ते दोस्तों एक दिन मैं भी राख हो जाओंगी एक दिन मैं भी राख हो जाओंगी